आकाश्वानी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार नमस्कार समचारों के साथ मेराना शाहिद मुखे समाचार रक्षमंत्री राजनाच सेहें आज दो दिन की यात्रा पर फ्रांस रवाना होंगे वह पैरिस में राफेल लड़ाकु विमान को हासिल करेंगे आयकर विभाग के राष्ट्री यी आकलन केंदर का उदगाटन आज केंदरी वित मंत्री निर्मला सीता रमन करेंगी राजिस्तरिये वन्य प्राणी सप्ता का समापन आज और महा नवमी के परवपर देवी मंदिरों में उम्री श्रद्धालूं की भीड अब समाचार विस्तार से रक्षा मंत्री राजनाच सेहें आज दो दिन की यातरा पर फ्रांस के लिए रवाना होंगे श्री सेहें फ्रांस के राष्ट्रपती इमेनुल मैक्रो से कल पैरिस में मुलाकात करेंगे बाद में श्रेसेहिं फ्रांस के सशस्त्र बलों के मंत्री फ्लोरेंस पारली के साथ लड़ाकु विमान राफैल को भारत को सौंपने के एक समारों में शामिल होंगे रक्षा मंत्री का फ्रांस के सशस्त्र बलों के साथ वार्षिक रक्षावार्था करने का भी कारिक्रम है वह विज्या दश्मी के शुभ अफसर पर शस्त्र पूजा भी करेंगे रक्षा मंत्री फ्रांसी सी रक्षा उध्यों के मुख्य कारिकारी अधिकारियों को संबुधित भी करेंगे इस दोरान उन्हें Make-in-India और अगले साल फरवरी में लखनों में आयजित होने वाले रक्षा प्रदाशनी में भाग लेने का अग्रह करेंगे केंद्री वित मंत्री निर्मला सीता रमण आज नई दिल्ली में आएकर विभाग के राष्ट्रीय इ आकलन केंद्र का उठखाटन करेंगी इससे करडाता कर अधिकारियों के साथ आमने सामने की बाचीत से बच पाएंगे वित मंत्राले ने एक बयान में कहा कि राष्ट्रिय ये आकलन केंद्र की स्थापना करदाताओं को बहतर सुविधा प्रदान करने की दिशा में एक कदम है इससे करदाताओं की शिकायतें कम करने के प्रधानमंत्री की डिजिटल इंडिया की परिकल्पना साकार करने में मदद मिलेगी और सुगम व्यापार को बढ़ावा मिलेगा इस नई पहल से आकलन प्रिक्रिया में अधिक दक्षता, पार दर्शिता और जवाबते ही सुनिश्चित होगी नई प्रणाली के तहत करदाताओं को उनके पंजिकृत, ई-मेल और वेब पोर्टल पर रजिस्टर्ड एकाउंट पर सूचनाए मिलेंगी प्रदीश में होटल, रिजॉट और हैरिटेज होटल की स्थापना के लिए बड़े होटलों को आकशित और प्रोटसाहित करने के लिए सतत अनुदान उपलब्ध करानी की ब्रांडेट होटल प्रोटसाहन नीती 2019 को भी मंजूरी दी गई है मध्यप्रदेश देश का पहला राज्य है जिसने ब्रांड होटल की स्थापना पर इस तरह की नीती बनाई है मुखे मंत्री कमलनात की अध्यक्षिता में पिछले दिनों मंत्रालय में हुई राज्य मंत्री मंदल की बैठक में ब्रांडेट होटल प्रोटसाहन नीती को सुविकार किया गया। अनुमान है कि इस नीती से प्रदेश में अगले पांच वर्षों में ब्रांड होटिल्स में कम से कम एक हजार लग्षरी और विश्वस्तरिये नवीन कक्ष स्थापित हो सकेंगे। इसके साथ ही मंत्री मंडल ने परेटन विकास के लक्षें को हासिल करने के लिए परेटन नीती को व्यवारिक व्यापक और पूंजी निवेश के अनुकूल बनाने के लिए इसमें संशोधन को मंजूरी दी है। राज्य सरकार ने मध्यप्रदेश पैंशनर कल्यान मंडल का पुनरगठन किया है। ओम प्रकाश बुधोलिया को मंडल का सदस्य बनाया गया है। इनका कारेकाल दो साल का होगा। वित्व विभाग द्वारा जारी अधी सूचना के अनुसार अपर मुखे सचिव वित्र को मंडल का अधिक्ष बनाया गया है। प्रमुख सचिव, सचिव सामानि प्रिशासन, सचिव वित्र तथा प्रमुख सचिव लोग स्वास्त एवं परिवार कल्यान को मंडल का सदस्य मनुनीत किया गया है। प्रदिश में पेट्रोल डीजल पर बढ़ाए गए वैट के विरोध में ट्रक ऑपरेटर्स की हड़ताल जारी है। हड़ताल में टैंकर और डंपर मालिकों के समर्थन दिये जाने का दावा किया गया है। यह समाचार आप आकाश्वाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुवधा के नुसार सुन सकते हैं। यह समाचार बुलिटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेस्बुक पर EIR News भोपाल पेज पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी वेबसाइट newsonair.nic.in पर या EIR News आप पर भी यह समाचार सुन सकते हैं। ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। राज्यस तरिये वन्य प्राणी सप्ताह का आज समापन होगा। समापन समारों सुभा 11 बजे वन विहार राष्ट्री उद्यान की विहार विथिका में होगा। जिसमें वन्य मंत्री उमंग सिंगार वन्य प्राणी सप्ताह में आयजित प्रतियोगिताओं के विजेताओं को पुरुसकार देंगे। श्री सिंगार फोटो प्रदर्शनी का अवलुकन करने के साथ ग्रीन कैलेंडर का विमोचन भी करेंगे। इस मौके पर व्रत्यचित्र वन रक्षक प्रोटेक्टर ओफ पैराडाईस का शुबारम एवं प्रदर्शन भी किया जाएगा। प्रदीश में आज महानवमी शद्धा और उल्लास से मनाई जा रही है। नवरात्र के मौके पर विभिन शहरों में गर्बिक आयजन किया जा रहा है। परंपरा अनुसार खंडवा आकाशवाणी केंदर में भी कल गर्बिक आयजन किया गया। उमरिया जिले के वीर से ही पाली स्थित माविरासनी देवी मंदिर में श्रद्धालू का ताता लगा है। यहाँ श्रद्धालू नौ दिन के वृत्त के बाद ज्वारा कलशों का विसरजन करते हैं। उज्जैन उंका रेशवर सहित अन्य देवी मंदिरों में भी बड़ी संख्या में श्रद्धालू पहुँच रहे हैं। इन दौर में कल मा विजासन देवी मंदिर में दो किलोमीटर लंबी चुनरी चड़ाई गई। इस दोरान निकाली गई चुनरी यात्रा में प्लास्टिक मुक्त भारत बनाने का संकल्प लिया गया। महा नवमी के बाद कल बुराई पर अच्छाई की जीत का पर्व विज्या दश्मी मनाये जाएगा। इस अफसर पर रावण, कुमकरण और मेगनात के पुतले दहन किये जाते हैं। भोपाल में भी दशहरी की तैयारियां जोर शोर से की जा रही हैं। शहर के छोला मैदान, संत हिर्दाराम नगर, कोलार, भेल, बाग मुगालिय समेत, कई स्थानों पर कल रावण दहन के कारिकम आयुजित किये जाएंगे। नवमी पर्व के साथी आज से देवी की जाकियों के विसरजन का सिलसिला शुरू होगा। राज्य सरकार ने प्रतिमाओ के विसरजन में सुरक्षा के पूरे इंतिजाम करने के निर्देश अधिकारियों को दिये हैं। किसी भी घाट पर शद्धालों को नाव पर जाकर विसरजन की अनुमती नहीं दी जाएगी। महराष्ट्र के पुणे में आईजित चौथे SNBP All India Hockey Tournament Under 16 बालक में। कल खेले गए सेमिफाइनल में मध्यप्रदेश होकी अकादमी की टीम ने स्टील अथोरिटी ओफ इंडिया सेल की टीम को चार दो से हराकर फाइनल में जगह बनाई। फाइनल मुकादला आज मध्यप्रदेश होकी अकादमी और शिरोमनी गुरुद्वारा प्रबंदग कमिटी SGPC अमरितसर के बीच खेला जाएगा। यह प्रतियोगिता एक अक्टूबर से चल रही है। अब कुछ समचार संक्षेप में। खंडवा जिले में भारत सरकार के स्वास्त मंत्राले के अधिकारी 16-23 अक्टूबर तक प्रदेश के खंडवा और चिंदवाड़ा जिलों का प्रहमण कर स्वास्त संस्थाओं में उपलब्द सुविधाओं की समिक्षा करेंगे। सिविनी जिले के 16 जबलपूर मार्क पर धुनई घाटी में कल भीशन स्टड़क हादसे में एक ही परिवार के चार लोगों की मौत हो गई जबके तीन की हालत गंभीर है उन्हें सिविनी जिला अस्पताल में भरती कराये गया है। अंत में मुखे समचार एक बार फिर। काश्वाणी भोपाल से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए दो पहर दो बचकर 30 मिनट पर नमस्कार। इतती कि रिला अस्पताल में भोपाल से अगल।